आज हम बनाना सेखेंगे दोस्तों मंधानी मोटर 24 स्लोट की जो 24 स्लोट की मंधानी मोटर होती है दोस्तों घर में हम राई यूज करते हैं लसी बनाने के लिए उसकी मोटर को आज हम बनाना सेखेंगे पूरा A to Z है दोस्तों वीडियो बहुत ही शांदार होने वाला है तो वीडियो का पूरा का पूरा बाज करें और आपको पूरा full detail में मैं आपको समझाने वाला हूं ठीक है तो ये हमारा पर 24 श्लॉट का ये stator है और जो इस stator है दोस्तों ये हमारा पूरे ये जो इसमें cutaway 24 तो इसको बनाने के लिए दोस्तों हमने इसमें insulation paper हमने इसमें इंसल्ट कर दिया है इसके माथ हम क्या करेंगे दोस्तों हमने यहां पर लगाई या है इस तरह का grinder ठीक है इस तरह का grinder होता है आप इसको फट्टे के ऊपर कील मारकर के भी बिना सकते हैं और कोईल बनाने के लिए तो हमने क्या किया है दोस्तों जो इसका डाया है यहां से आपको दिखा देता हूं यहां से यहां का डाया है यह है हमारा में आपके दिखा देता हूं यह हमारा साड़े 18-184 अठार पांच हम निसका डाया रखा है गुलाइं में जो हमारी koil बन ने वाले हैं तो इसके लिए हम जो वायर यूज करने वाले हैं वह वायर के बारे मैं आफको बतागे था हूं इसका जो एक राउंड से हम एक राउंड स्थे पूरा होगा तो यहां पर जाते हैं जase में यहां आएंगे यहां एक आयंगे तो हमने डाटा डाला है रखना है वो रखना है दोस्तो तो 220 10 हमने 35 नंबर वायर में किसमें स्टार्टिंग कॉल में दोश्बीस हमने 4 कोई बना देनी है फटावट से विए उनको बना देता हूं कि दोस्तों हमने 40 यहां पर बना लिए है 220 220 220 क्या स्व पर गांड कि इसको इंसल्ट करना सीखेंगे कि किस तरह से आपने डालनी है तो इनकों बाहर निकाल लेते हैं मालूम है कि इसमें 24 लोट है तो हम क्या करेंगे इसकी पीछ रखेंगे हो क्या रखेंगे दोस्तों आप इसको कहीं से भी शुरू कर सकते हैं इस साइड से भी और आप इसे कहीं से भी शुरू कर सक के एक से चार तो एक से चार हमें डालना है तो किनहां से इंस सैट को रखना है ताकि इसकी तार उल्जहना और एक साइड और हमें जहां से connection वाली है हमें इसे इस तरह से सीधा कर लेना है ठीक है इस तरह से आप अच्छे से सीधा इसे कर लोगे इस तरह से आपने से सीधा करना है और क्या करना है दोस्तों हमें क्या करना है एक से चार में हमें इसे इंसल्ट कर देना है दीखिए जैसे यहां पर है अब हमने यहां से शुरू करेंगे तो यहां से एक यहां है तो दो इसके बीच के छोड़ने हैं फिर यहां हम डालना है अगला ठीक है एक यहां दो बीच के फिर एक अगला तो इसे मैं आपको दिखा देता हूं देखिए दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूं यहां पर और आपने दो पीज के यह स्ट्ट्ट चोंडने हैं फिस प्रत और इस तरह ऐसी तरह से आपने इस इसको नियुक्त कर 25 ज्याहेंच को यह भी एक चिसको बिए तो आपको यह कोई और दालोग़ं तो आपको यहां रखना और पेपर लेने के बाद दोस्तों क्या है इसे इस तरह से आपने मोड देना है उसके बाद आपने इसको यहां पर इंसल्ट इस तरह से इसमें कर देना है ठीक है आप इसमें इसको इंसल्ट इस तरह से आसानी से कर सकते हो यह आपको डालना बहुत ज्यादा जुरूरी है इस दो connection वाली wire तो इस side के आपके निकल चुकी है ठीक है अब आपने क्या करना है दोस्तों इसको इस तरह से पकड़के आपने इस तरह से हाथ में पकड़ना है और इस तरह से इसको गुमा लेना है ठीक है जितना हो सके तरह यहां पर इसको tight कर देना है और इसको आपने गुमा क करके दूसरी le जाना है ठीक है अब हमें क्या करना है एक राउंड हमारा एक से चार आएगा और एक से 6 आएगा हमारे दो रहुंड ले तो इस तरह से आप ने इसको यहां से घुमा देना है और इसको आप दूसरी सैड के लिए उस से अगले वाला सलोट ठीक है जहां पर हमने पहले वाला सलोट में डाला था तार देखिए यहां पर अगले वाले सलोट में यहां वायर को डाला था ठीक है यहां पर डाला था इस से अगले वाले सलोट में हमें दो राउंड और एक में हमें सिंगल राउंड ठीक है इस त दें सब्सक्राइ coconut ना है कि एक से चार एक राउंड और एक से छह हमारे दो रहं गया कुश्कन के लिए यू जो निकलेगी और यहां से आप देखिए दोस्तों यह कोले इसके साथ connect है आगे इस वाली क्वेले से connect है तो हमें क्या करना है अभी हमारा जो हिस्सा है दोस्तों मैं आपको बता दूँ हभी connection हमारा निकला है इस साइड से इसकी पिछली साइड से ठीक है आपको यहाँ पर बहुत ज्यादा ध्यान देने की बात है क्योंकि connection गलत होगे तो आपकी motor नहीं चलेगी हीट हो जाएगी तो आपने ध्यान देना है तो देखिए दोस्तों यहां से तुमारा यह lead के लिए आगया इसका काम नहीं है इसका काम आप connection के लिए बचा है अब जो यह वाली वायर है दोस्तों यह वाली मारी वायर जाएगी आगए तो इसके जो पिछला ह connection है इस कोईल के पास नहीं आना चाहिए इस कोईल को छोड़के अगले में आना चाहिए ठीक है दोस्तों एक कोईल को छोड़के आना चाहिए जैसे यदि मानलो कि हमारी कोईल यहां पर आती है दूसरी तो यहां पर यह connection कनेक्ट नहीं होना चाहिए इस तरह से और यह connection हमा वाला हिस्सा है यह connection वाली वायर है यह इसके अगले वाले जम जा रही है ठीक है इसका अगले वाला इसके अगले वाले से जाना चाहिए और जो यह connection है जो अगले कोईल से connect है वो यहां पर हमारा छूटा वाह है ठीक अब दीकि दोस्तों हमारे दोनों कोईल कंप्लीट हो को अगले वाला अगली कोईल के अगले से होना चाहि Rider ला है यह पिछली कोईल के पिछले हिस्से से यह ऑगापको कोईल डालना व्यसे ही दोस्तों सिर्फ एक को X-s Гίοormk में च accumणना है और एक्र चूडने के बाद आपको एक से चार आपको यहां connection coil डालते रहना है, पहले में आपको डालना है एक-एक round और दूसरे slope में Eeen से छे, एक से छे डालना है आपको 2 round, इसी त exclude डाल नेगे, जिस तरह से में colony coil डाले है, इस तरह से में फटा-फट से coil डाल देता हूँ, ताकि आपका भी time बचे और मेरा भी समय बचे है अब देखे दोस्तो हमने इसके winding को complete कर दिया है जो हमारी starting winding यो डल करके okay हो चुकी है एक connection दोस्तो ये बचता है हमारे पास ठीक है और एक connection हमारे पास ये बचता है ठीक है काफी confusion देता है काफी लोगों को बहुत confusion देता है तो मैं बता दूँ आपको देखे दोस्तों जैसे हमने यहां से कोईल को शुरू किया देखें यहां से हमने कोईल डालना शुरू किया तो एक connection ये बच गया इसके बाद हमारा आखरी connection जो निकल दा जो कि अगली कोईल से connect था वो हमने यहां पर साथ वाली कोईल में नहीं रखना है उसको घुमा करके यहां ला देना है कोईल को पल्ट दें तो आपका automated की हैं यह connection आजएगा उसके बाद फिर लाश्ट में एक सीरा चुटता है तो इस सीरे चुटता है तो उसका ये लाश्ट में लाश्ट का और जो पहले का है फिर हमारा पहले वाला यह हमारा पहले में ही हां connect होगा मिन्स एक कोईल को छोड़ करके एक कनेक्शन को छोड़ करके हमारा कनेक्शन होता है इसे कहते हैं सिरीज कनेक्शन तो इस तना से आप कनेक्शन कर लेंगे तो और आपको जो मोटर बानने का तरीका मैंने बताया है कि पहले आपने क्या करना है मैं आपको यह दिखा देता हू के वहीं पर एंट करके को को दो राउंड हमने इसमें डबल करके डाले हैं इसके बाहर वाली साइड में दो-दो हमारे स्लोट बीच में छूटते चले जाएंगे जिसमें की मारा जो रॉनिंग की जो क्वैल है वो डलेगी ठीक है इसी तरह से आपने कोई सी भी मधानी की मोटर हो आपके पाथ 24 लोट की कोई सी भी मोटर हो 24 लोट की उसमें आप इसी तरह से इसको डाल सकते हैं तार का नंबर गेज बगेरा वो अलग होता है बलती तरीका सभी का एक जैसा ही होता है फटा-फट से क्या करते हैं इसके अंदर वाले जो कोईल है उसके भी हम set बना लेते हैं और फटा फटा से मैं उसको बना लेता हूँ उसके जो हम data रखने वाले हैं वो हम भी हम 220 ही रखने वाले हैं और 220 हम अंदर रखेंगे 220 हम बाहर रखेंगे तो 220 टन की हम एक चार कोईले फिर बना लेते हैं copper की और आपको यह confusion होगा कि हम 220 ही टन तेयों रखते हैं, दोनों में बाबर टाता की रखते है क्योंकि दोस्तों जो मधशनीं की मोटर होती है, वह उल्टी सीधी दोनों साइड घूमती है, तुम Campaignra Kacon बना लेता हूं फिर आपको माइंड करके पूरा मोटर माइंड करके दिखाता हूं तो कॉल बनाने से पहले दोस्तों हम बाहर का जो हम कोल बना रहे हैं थीक है तो इसतरा से आप इसको गुलाई में इसकी पेवाश ले ले और फिर कोल बनाए हमने चार सेट और बना लिए हैं जो कि हमारे बारली सेट डलने हैं तो सेम इसी तरह से दोस्तो जिस तरह से हमने पहले वाले टर्न डाले हैं पहले वाले कोईल के सेट डाले हैं उसी तरह से आपने डालना है मिन्स आपने क्या करना है दोस्तो जो हमारा एक टर्न है ठीक है दूसरी साइड भी आपने जिसमें एक बार हे कोईल को डाला है ठीक है इन दोनों साइड में ठीक है दोनों कोईल की सेंटर में यहां पर बीच में एंड पर ठीक है आप कहीं से भी ले सकते हैं यहां से आपका जहां पर कनेक्शन दोनों बाहर निकले वे हैं जैसे कि मेरे कने से इसको motor को रख लूँगा मैं यहीं से शुरू कर सुन है जिसमें हमने पहले एक कोईल का उसमें इसके बाहर में ने उसमें से पहले दोस्तों जब हम इसके कोईल डाले हैं उससे पहले हमें एक काम और करना जुरूरी है जो कि आपका बहुत ज़्यादा जुरूरी है यह आप वह नहीं करोगे तो आपकी जो मोटर जल्दे से चल जाएगा आपने क्या करना है इस तरह कोई सेपरेट पेपर भी ले सकत हैं तो हमने क्या करना है इसके अंदली साइड यहां पर हमने इसको टेप को लगा देना है ताकि जो रूणिंग और स्टाटिंग है वह आपसमें वीडे ना और आपसमें शोट ना हो हीट होने के कारण तो इसमें क्या करते दोनों साइड हम इस तरह इसमें फटा-फटा- से डाल लेता हूं और फिर आपको डालने के बाद दिखाता हूं उस प्रोसेजर सेम हैं दोस्तों वागी कुछ नहीं जैसे हमने पहले वाली कोईले डाली है वैसे ही आपने फड़ा फड़ा से दूसरी डाल देनी है हम नहीं करके इस मोटर को पूरा कंप्लीट कर दिया है बा दो एक अलर के और इसे हम बांद देते हैं मोटर को इसकी सपाई देखे लिए दोस्तों कितनी अच्छी आएगी यह आप अच्छे से रिवाइंड करना सीख जाते हो तो आपकी इसकी सपाई बहुत अच्छे से आ जाती है तो दोस्तों आपको यह वीडियो कैसा लगा